घर पर बेकार पड़ी प्लास्टिक की सिमेंट की इन बोरी में हमने औरगनी तरीके से अपनी पूरी फैमिली के लिए टमाटर गिरो किया हुए हैं और आप टमाटर देख सकते हैं कितने सारे टमाटर आए हुए हैं लेकिन बहुत सारे लोगों की सिकायत ये रहती है कि यार ह हम घर अपर अपने टेरस गार्डन में, किचन गार्डन में या फिर गमलो क्यारी में टमाटर ग्रो करते हैं, हमारे टमाटर अच्छे तरीके से ग्रो ही नहीं हो पाते हैं, टमाटर आने की बात तो दूर है, तो अगर आप लोगों की भी यही सिकायत है कि आप टमाटर ग्रो तक इसके लाब़ा आज की इस बीडियो हम आपको बताएंगे और दूसरे जарूरी केरें टिप्स जिस तरीके से हम आपको जो तरीका बताने जा रहे हैं उस तरीके से आपके टमाटर के पौदे पर बहुत या अच्छी फिरूटींग होगी इसके लाब़ा आज की हमारे इस टमाटर के पौदे पर जो आप टमाटर देख रहे हैं इनका जो साइज है वो मार्केट में मिलने वाले टमाटर की तरह है तो टमाटर के साइज को भी हम उस फर्टिलायर के इस्तमाल करने से बढ़ा सकते हैं तो अगर आप चाहते हैं कि आपके टमाटर के पौदे पर ज्यादा टमाटर लग सके हैं इसके लिए बस आपको आज की हमारी इस वीडियो को कम्पिलीट देखना है इसके अलावा अगर आप हमारी ये वीडियो फैस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे Facebook पेज़ को लाइक अगर YouTube पर देख रहे हैं तो हमसे जोड़ने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरू कर लें तो चलिए सुरू करते हैं घर पर पूरी फैमिली के लिए धेर सारे टमाटर कैसे ग्रो करें अपनी पूरी फैमिली के लिए उगाने के लिए आपको इस तरीके की सिमेंट की बोरी चाहिए होगी इसकी जगा आप चाहें तो आटा चावल की बोरी का भी इस्तमाल कर सकते हैं इस तरीके की सिमेंट की बोरी आटा चावल की बोरी हम लोगों के यहाँ पर होती है और हम उसको बेकाल समझ के फैक देते हैं तो इस तरीके कि आटा चावल की बोरी, सिमेंट की बोरी को इस्तामाल कर सकते हैं बहुत सारी सब्जिया उगाने के लिए अब हम बात करेंगे टमाटर को गिरो करने के लिए आपको किस तरीके की मिट्टी की जरोत पड़ेगी तो आपको टमाटर उगाने के लिए थोड़ा रेतीली मिट्टी चाहिए होती है ज्यादा हार्ड मिट्टी का इस्तमाल नहीं करना चाहिए गमलों में, सिमेंट की बोरी में टमाटर के पड़े को गिरो करने के लिए जितनी ज्यादा सौट मिट्टी होगी गमलों में या फिर क्यारी में गिरो करने के लिए इतने ही अच्छे तरीके से टमाटर गिरो होगा इसके अलावा टामाटर को गिरो करने के लिए जो मिट्टी इस्तमाल करेंगे उसमें आप 30% गोबर की खाथ, 40% अपने गमलो की गार्डन की मिट्टी बाकी रीबर सेंड, तीनों को अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद टामाटर के पौदे लगा सकते हैं टामाटर के जो बीज होते हैं उनको डारेट नहीं लगाना चाहिए, बलकि पहले टामाटर के पौदे की पौद तयार की जाती है, उसके बाद जब 4-5 इंच की पौद हो जाती है, या उससे बड़ी पौद हो जाती है, उसके बाद उसको ट्रांस्पाइंट किया जाता है, ज अच्छे तरीके से पानी दें और पानी देने के बाद ध्यार रखें टमाटर के पौदे को ऐसी जगह पर लगाना चाहिए या फिर गमले को ऐसी जगह पर रखना चाहिए जहां पर डारेट पूरा दिन की धूप आती हो टमाटर की अच्छी ग्योथ के लिए पूरा दिन की धूप मिलना बहुती ज़्यादा जरूरी होता है यहाँ पर एक बात का और जानना जरूरी है कि टमाटर को कब से कब तक लगाया जा सकता है तो टमाटर को आप अक्टूवर से लेकर के लाइट अपरेल तक असानी से लगा सकते हैं तो जैसे कि यहाँ पर आप हमारे इस प्लास्टिक के ड्रम है जो कि हमने बीछ में से कट कर लिया है इसमें हमने टमाटर के ये पौधे ट्र Surprise कर दिये हैं और लगाने के बाद अब हम हलका पानी दे रहे हैं तो जैसे कि आपने अभी ड्रम में हमने जो टमाटर के पौदे लगाए थे ठीक बैसा ही यहाँ पर हमने सिमेंट की बोरी में भी टमाटर के इन पौदों को लगा रखा है एक सिमेंट की बोरी में टमाटर के दो पौदे काफी है लेकिन हमने एक्ष्ट्रा पौदे लगाएं चलिए आने वाले समय में देखते हैं इन टमाटर के पौदों की ग्रोथ कैसे चलती है और कब तक इन पर फ्रूटिंग होती है घर पर बेकारपली प्लास्टिक की सिमेंट की इन बोरी में टमाटर के पौदों को लगाए हुए पुरे 15 दिन का समय हो चुका है 15 दिन के बाद का यह रिजल्ट है तो जैसे कि आप लोग देख सकते हमारे टमाटर के पौदों की ग्रोथ बहुत याची तरीके से चल रही है हमारे ये टमाटर के पौदे एकदम ग्रीन और हेल्थी है टमाटर के पौदे जैसे जैसे बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे टमाटर के पौदे को सपोर्ट की जरूत पढ़ती है सपोर्ट देने के लिए आप किसी भी पतले बास की खप्चों का इस्तमाल कर सकते हैं या फिर आप पतले बासों का इस्तमाल कर सकते हैं जब आप पतले बास गार देंगे तब आपके टमाटर के पौदे जब बड़े हो जाएंगे तो एक साइड में जुक करके नहीं तूटेंगे इसके लावर जो टमाटर के पौदे आप बास के खपसों के सारे उपर चड़ाएंगे या फिर बास के सारे उपर चड़ाएंगे तब आपके टमाटर के पौदे के जो फ्रूट है वो भी खराब नहीं होंगे अगर आप टमाटर की पौदों को इस तरीके से पतले बास हो या फिर दूसरे किसी भी चीज से सपोर्ट नहीं देते हैं तब टमाटर का पौदा खराब हो जाता है इसके लाबा फ्रूट भी खराब होता है इसलिए फ्रूट को बचाने के लिए टमाटर को बचाने के लिए इस तरीके से आप सिमेंट की बोरी या फिर दूसरे किसी चीज में भी आप टमाटर को ग्रो कर रहे हैं, इस तरीके से बास को गार दें, बास गड़ाई का जो सही समय होता है, बहुता है टमाटर की पौदे लगाने के लगबर 10-15 दिन के बाद, अगर आपका टमाटर का पौदा बड़ा हो जाता है, उसके बाद अगर आप टमाटर की पौदा को सपोर्ट देने के लिए बास को गारते हैं पौदे की मिट्टी में, तब आपके टमाटर की पौदे की जो जड़े हैं बो डिश्टर हो जाती है, इससे आपका टमाटर का कुछ और ज़रूरी काम करने होते हैं जैसे टमाटर के पौधे पर 2G Cutting करना और 3G Cutting करना तो जैसे कि यहाँ पर आप आप लोग टमाटर के यह पौधे देख रहे हैं यह लगबग 10 इंच के उचे हो चुके हैं तो आप सही समय है इन टमाटर के पौदो को टॉप के एए से इस तरीके से पिंच करने का इस तरीके से अगर हम टमाटर के पौदो को पिंच कर देते हैं तो टमाटर के पौदे पर ज्यादा साइड ब्रांचेस निकलती हैं जब आपके टमाटर के पौदे पर ज्यादा साइड ब्रांचेस निकलती हैं तो जा और थिरजी कटिंग करेंगे हर 15 दिन के अंतराल पर तो यहां पर हमने सभी पौदों को टॉप के एरिये से पिंच कर दिया है अब हम आपको आने वाले समय में दिखाएंगे किस तरीके से हमारे ये टमाठर के पौदे बंजी कटिंग करने के बाद घने हुए घर पर बेकार पड़ी प्लास्टिक की सिमेंट की इन बोरी में जो हमने टमाठर के ये पौदे लगाए थे और इन पर जो बंजी कटिंग की थी बजी कटिंग करने के कुछ दोनों के बाद इस तरीके से हमारे टमाटर के पौदे पर काफ़ी सारी साइड ब्रैंचेस निकल चुकी है यानि कि हमारे ये टमाटर के पौदे पहले से काफ़ी घने हो चुकी है पौदों की ग्रोध भी बहुत थी अच्छी तरीके से चल रही है आने वाले समय में इन पर ज्यादा फ्रूटिंग हो सके ज्यादा इन पर फूट लग सके इसके लिए अब हम इन में एक औरगैनिक फर्टिलाजर का इस्तमाल करेंगे मस्टर केक और केले के छिलकों के दोरा इसके इस्तमाल करने से हमारे टमाटर के पौदे की ग्रोध भी तेजी से होगी और आने वाले समय में ज्यादा फलफूल भी आएंगे अगर आप ये जानना चाहते हैं कि ये टमाटर के पौदे के लिए जो हमने फर्टिलाजर तयार किया है कैसे किया है तो इसके बारे में आप हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करें यहाँ पर जो आप ये पलाइस्टिक के बायर देख रहे हैं बायर के सारे अब हम इन टमाटर के पौदों को बांदेंगे जिससे कि हमारे ये पौदे एक साइड में जुकर के ने टूटें और फल भी कराब नो हो तो यहाँ पर हमने इन टमाटर के पौदों को इन बायर के सारे बांद दिया है और आने वाले समय में इन बायर के सहारे हमारे ये टमार्टर के पौधे अच्छी तरीके से ग्रोथ करेंगे टमार्टर के इन पौधों में और्गैनिक फर्टिलाजर इस्तेमाल करने के कुछ दुनों के बाद का ये रिजल्ट है तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं टमाटर के इन पौदों में जो हमने फर्टिलाइर इस्तमाल किया था उस फर्टिलाइर के इस्तमाल करने से हमारे टमाटर के पौदों की ग्रोथ बहुत ही तेजी से हुई इसके लावा आप हमारे इन टमाटर के पौदों पर काफे सारे फूल भी आना सुरू हो चुके हैं जैसे ही हमारे इन टमाटर के पौदों पर ये फूल आना सुरू होते हैं इसके लावा छोटी मोटी डिक्कत भी सुरू हो जाती है जैसे टमाटर के पौदे पर जो फूल आते हैं वो फल में कंबर्ट नहीं हो पाते हैं इसकी क्या बज़ा रहती है तो टमाटर के पौदे पर कभी-कभी जो फूल खराब हो जाते हैं काली पीले होकर के गिर जाते हैं इसकी बज़ा होती है पॉलिनेशन नहीं होना बैसा तो टमाटर के पौदे पर सेल्फ पॉलिनेशन होता है खुदी पॉलिनेशन हो जाता है लेकिन ज्यादा बरसात या फिस ज्यादा तेज सर्दी गर्मी की बज़ा से टमाटर के ये पौदे पर जो फूल आते हैं ये काली बनने से पहले ही नहीं ज़रते हैं टमाटर के पौदे की पत्यां कभी-कभी सर्दी में खराब भी हो जाती है ज्यादा पाला पढ़ने की बज़़े से इसलिए पाले से बचाने के लिए और टमाटर के पौदे पर जो फूल है इसके लावा टमाटर के पौदो को अच्छे तरीकी से धूप भी मिलती है अगर आपने टमाटर के पौदो के उपर पौलिथिन भी बांध रखी है मौसम भी सही है, गर्मी बरसात नहीं है ज्यादा सहदी भी नहीं है फिर भी आपके टमाटर के पौदों पर जो फूल हैं वो जड़ रहें तो इसके लिए आप self-pollination करा सकते हैं यानि कि टमाटर के पौदों पर जब फूल खिलते हैं तो सुबह उठते ही आप finger की मदद से टमाटर के जो फूल होते हैं उनको हिला दें इस तरीके से अगर आप सुबह उठते ही टमाटर की फूलों को हिला देते हैं तो self-pollination हो जाता है खुद ही pollination हो जाता है और टमाटर के जो फूल है वो धीर धीरे set होना सुरू हो जाते हैं यानि कि फौल में convert होना सुरू हो जाते हैं घर पर बेकार पड़ी plastic की cement की इन बोरी में जो हमने ये टमाटर की पौदर लगाएं और इन पर जो फूल आए थे वो धीरे धीरे फल में convert हो चुके हैं तो जैसे कि यहाँ पर आपको हम देखाना चाहते हैं जो फूल है वो किस तरीके से फल में convert हो रहे हैं यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ जो हमने organic fertilizer इस्तमाल किया था उस fertilizer को हम इस टमाटर के पौदे में एक महीने के अंतराल पर इस्तमाल कर रहे हैं हर महीने इस्तमाल करने से आपके टमाटर के पौदे पर काफ़ समय तक फूल और फल बनते रहते हैं और फलो का जो साइज है वो काफी अच्छे तरीके से बढ़ जाता है तो चलिए आने वाले समय में देखते हैं हमारी टमाटर के पौदे पर जो यह फल हैं यह कब तक पकते हैं और कब तक हारवेस्ट के लिए तैयार होते हैं इसके अलावा दियान रखना चाहिए आपके टमाटर के पौदे की नीचे साइड से जो सकर बिरांचेस होती हैं वो जब निकलना सुरू होजती है तो उनको आप समय रहते हैं कट कर दे इसके अलावा टमाटर के पौदे में कभी भी घास को नहीं उगने देना चाहिए अगर आपके टमाटर के पौदे में घास या अनबांटिट पौदे उगेंगे तो आपके टमाटर के पौदे का जो खाना है जो जरूरी पौसर तत्वे वो खीच लेंगे इससे आपके टमाटर के पौदर की ग्रोथ अच्छे तरीके से नहीं चल पाईगी तो जैसे कि यहाँ पर आप लोगों को दूसरी साइड से भी हम आप दिखा रहे हैं यहाँ पर दूसरी साइड में भी काफे सारे टमाटर लगे हुए हैं और टमाटर के पौदर की ग्रोथ बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही है पौदे और फौल एकदम बढ़िया हैं ग्रीन और हैल्थी हैं गर पर बेकार पड़ी प्राश्टिक की सिमेंट की इन बोरी में जो हमने टमाटर के यह पौदे लगाए हैं इन पर काफी सारे टमाटर आए और काफी समय से आ रहे हैं जो जो टमाटर पकते रहते हैं जो लाल हो जाते हैं जो रैड हो जाते हैं उनको हम हरवेक्ट करते रहते हैं इसके राव जैसे कि यहाँ पर आप लोग यह देख रहे हैं अभी भी गुच्छों में काफ़ सारे टमाटर जो गरीन गरीन हैं वो लगे हुए हैं और काफ़ सारे टमाटर अभी भी यहाँ पर आए हुए हैं हमने सारी पत्यां इसलिए काट कर दे ताकि हमारे यह टमाटर के जो फल हैं जल्दी पक जाएं जल्दी सैट हो जाएं वैसे आप चाहें तो इन टमाटर के फलों को अभी भी हारवेट कर सकते हैं अभी भी इनको तोड सकते हैं लेकिन हम चाह रहे हैं कि टमाटर के ये फल पौदे पर ही रैड हो जाएं पौदे पर ही पक जाएं अब हम आपको और दूसरी साइट से भी दिखाना चाहते हैं कि हमारे इस टमाटर के पौदे पर कितने सारे फल लगे हुए हैं इसके लाबा हम आपको और दिखाना चाहते हैं जो इस साइड में फल पक चुके हैं तो जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर एक रैड यह फल हो चुका है इसके लाबा यहाँ पर उपर की साइड में भी फल लगे हुए हैं और यहाँ पर काफे सारे फल र रहें कुछी दूनों के बाद सारे के सारे जब फल रैड हो जाएंगे जब सारे के सारे फल तयार हो जाएंगे तो हम इनको हारवेक्ट कर लेंगे इसके लाब हम जरूत के हिसाब से एक दू टमाटर रोज तोरते रहते हैं जैसे जैसे टमाटर की पौदे पर टमाटर ये पक इसके लाबा यहाँ पर भी टमाटर के पौदे पर जो ये टमाटर लगे हुए हैं काफे सारे गुच्छों में आई हुए हैं और कुछ छोड़े हैं कुछ बड़े हुए हैं इसके अलावाद यहाँ पर भी आपको दीख रहा हुगा कापने सारे टमाटर के पौदों पर लगे हुए हैं तो दोस्तो इस तरीके साफ घर पर ही औरगानी टमाटर अपनी पूरी फैमिली के लिए उगा सकते हैं आज की हमारी इस वीडियो मताई गई सारी कंपलीट जानकरी आपको कैसे लगी इसके बारे में आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं अगर आपको आज की हमारी इस वीडियो की जानकारी अच्छी लगती है तो आपको आज की हमारी इस वीडियो को बस सेयर करना है अपने दोस्तों या फिर रिस्तेदारों के साथ जिससे कि आज की हमारी इस वीडियो का फाइदा आपके दोस्तों या फिर दारों को भी हो सके तो दोस्तों चली चलते हैं फिर मिलते हैं इसी तरीके की नए नए जानकारी वारी वीडियो के साथ तब तक के लिए बाए